हे गाइस, आज हम डिस्कस करने वाले हैं रिलायंस ग्रुप के बारे में। सबसे पहले तो हम बोलेंगे रिलायंस इंडस्ट्री के बारे में, ठीक है। रिलायंस इंडस्ट्री और फ्यूचर ग्रुप ये दोनों मिलके पूरे इंडिया में एक बहुत बड़ा काम करने चाहते हैं और शेयर का प्राइस कहाँ चल जाएगा वो हम भी एस्टिमेट नहीं कर सकते, ठीक है। तो उसी के बारे में आज मैं आपको पूरा बिजनेस मॉडल समझाऊंगा। तो सबसे पहली खबर, ठीक है, कि आरआईएल मतलब रिलायंस इंडस्ट्री फ्यूचर ग्रुप को एक्वायर करने वाला है, ये सबको पता है और एक्वायर होने ही वाला, बस थोड़ा टाइम लगेगा। लेकिन क्यों एक्वायर क्यों करना चाहता है, फ्यूचर ग्रुप को क्यों एक्वायर करना चाहता है और इससे बेनिफिट क्या होगा, पर्पस क्या है रिलायंस इंडस्ट्री का। तो रिलायंस, ठीक है, RIL will acquire the retail and supply chain, ठीक है। अब देखिए क्या करेगा रिलायंस इंडस्ट्री जो है सप्लाई चेन को अपने आ, मतलब अपनी ओर कर लेगा और जितने भी सप्लाई रहेगी उसके आसपास रहेगा और डिमांड भी उसके वजह से ऊपर नीचे जाएगा। अब देखिए आप पूछोगे तो ये क्यों होने जा रहा, तो वो भी मैं आपको बता देना चाहता हूँ। फ्यूचर ग्रुप क्या करने वाला है, यहाँ पर देख सकते हैं इंडिया इज़, यहाँ देख सकते हैं India is one of the fast growing retail market in the world. मतलब पूरी दुनिया में केवल एक इंडिया ही ऐसा जगह है जहाँ पर रिटेल बिजनेस बहुत अच्छी तरीके से ग्रो कर सकता है और प्रॉफिट के बारे में तो बात ही मत कीजिए, अगर आपका बिजनेस चल गया तो आप काफ़ी अच्छा प्रॉफिट कर सकते हो। एग्जाम्पल के तौर पर मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ, ये देखिए अमेजॉन, अमेजोन जो है रिटेल बिजनेस में आप देख सकते हैं इसका जेफ बेजोस जो है इन्होंने पूरे वर्ल्ड के नंबर वन और सबसे अमीर व्यक्तियों में से आते हैं, ठीक है, इनके सीईओ जो भी है। तो सोचिए ये इन्होंने भी क्या किया है, रिलायंस इंडस्ट्री में थोड़ा सा स्टेक को एक्वायर किया है। क्यों किया है कि आने वाले फ्यूचर में आने वाले फ्यूचर में आने वाले दिनों में इनको कोई ज़्यादा कंपटीशन, और अगर मान लीजिए रिलायंस अलग और देखिए अमेजॉन में दोनों में अगर कंपटीशन आ जाता है तो देखिए दोनों दोनों में से एक को नुकसान होगा। इसलिए समझदारी पहले की है कि अमेजॉन और आरआईएल दोनों मिल चुके हैं। देखिए आज ज़्यादातर कॉम्पिटिटर तो होगा नहीं, इसलिए दोनों मिल के आपको बहुत अच्छा प्रॉफिट देने की कोशिश भी करेंगे। देखिए ये खबर तो आपको पता होगा कि जो फ्यूचर ग्रुप है, जो फ्यूचर ग्रुप है वो असेट सेल करने वाला है किसको, आरआईएल को, और ये आरआईएल को सेल करने वाला है। लेकिन डीले क्यों हो रहा भाई, मतलब लेट क्यों हो रहा? लेट इस वजह से हो रहा है क्योंकि इसका जो कुछ शेयर है वो प्लेज है और प्लेज के साथ जो कुछ डेट भी है। अब कंपनी ये दोनों को जब तक ये मतलब कि ये क्लीन नहीं कर देते कंपनी को, तब तक जो है आरआईएल एक्वायर करने में थोड़ा सा हिचकिचा जाएगा। ऐसी बात नहीं है नहीं कर सकता, कर सकता है, लेकिन अगर कंपनी क्लीन चिट मिलती है ना तो और एक्वायर करने का अच्छी तरीके से क्या मिलता है, ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन, मतलब अच्छा खासा बेनिफिट मिलते हुए नज़र आ जाता है। अगर देखिए अगर हम फ्यूचर रिटेल की बात करते हैं, फ्यूचर कंज्यूमर की, तो फ्यूचर कंज्यूमर ने एक ज़माने में लोगों को काफ़ी अच्छा प्रॉफिट भी कमा के दिया था, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं रैली अच्छी खासी आई थी, उसके बाद केवल इसमें आपको गिरावट ही देखने को मिला और इसमें देखिए एक छोटा सा जंप देखने को मिला था जो कि आरआईएल की तरफ से न्यूज़ आया था, जिसकी वजह से तो जब तक एक्वायर नहीं हो जाता, जिन्होंने खरीदा है, जिन्होंने भी खरीदा है फ्यूचर ग्रुप के किसी भी स्टॉक को अगर आपने खरीदा है तो मैं आप बोलूँगा आपको होल्ड कीजिए, जब तक ये मामला क्लियर नहीं हो जाता आपको होल्ड करने में ही समझदारी रहेगी। इतना याद रखिएगा, जिस दिन क्लीन और चीट कंपनी हो जाएगी उस दिन आरआईएल एक्वायर करेगा। और जैसे फ्यूचर ग्रुप जैसे कंपनी में आज को लगभग आपको वन या टू परसेंट देखने को मिल रहा, उस दिन आपको टेन परसेंट का भी अपर सर्किट लगते हुए नजर आ जाएगा। इसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है।
अब इसके बाद देख लीजिए इसके ऊपर फोकस करते हैं जियो मार्ट के ऊपर। अगर आप फोकस करना चाहते हो तो देखिए जियो मार्ट भी अपने बिजनेस को इंक्रीज़ कर रहा। अब ये नए प्लेटफॉर्म पे आ रहा है। अगर आप देखो जितने भी मेट्रो सिटी हैं यहाँ पर जो है ये क्या कर रहा है, जियो मार्ट अपना फैसिलिटीज़ ऑलरेडी प्रोवाइड कर रहा है और आने वाले दिनों में ये और भी अच्छा खासा प्रॉफिट जनरेट करके देख सकता है। अब देखिए जियो मार्ट आपको कहाँ देखने को मिलेगा, जहाँ पर रिलायंस फ्रेश है वहाँ पर आपको जियो मार्ट की सर्विस जो है अवेलेबल मिल जाएगी, ईजिली अवेलेबल मिल जाएगी। अब यहाँ पर देख सकते हैं मुकेश अंबानी का एक नया चाल है कि मतलब बिजनेस को ग्रो करने के लिए कुछ ना कुछ कर रहे हैं। Reliance Industries set to expand Jio Mart from grocery to fashion. अब देख सकते हैं जियो मार्ट को एक्सपेंड करने के लिए और आगे बढ़ाने के लिए कुछ ना कुछ यहाँ पर किया जा रहा है, जिसकी वजह से आपको और भी अच्छा खासा प्रॉफिट देखने को मिल जाएगा। तो इसलिए देखिए मैंने आपको जैसे बताया कि रिटेल फ्यूचर ग्रुप को क्यों एक्वायर करना चाहते हैं, क्योंकि फ्यूचर ग्रुप को जब एक्वायर कर लेंगे तो सप्लाई चेन अपने हाथ में हो जाएगा और कोई कॉम्पिटिटर सामने से हमला नहीं कर सकता या कुछ भी नहीं कर सकता। फ्यूचर ग्रुप का मतलब सप्लाई चेन अपने हाथ में, और देखिए जब सप्लाई चेन आ जाएगा तो आप सोच सकते हो रिटेल बिजनेस में कितना ज़्यादा प्रॉफिट है इंडिया में। सोच सकते हो नंबर वन प्रॉफिट जो जनरेट होगा वो इंडिया में होगा रिटेल बिजनेस की वजह से। और उसके बाद आप देख सकते हो जो मैंने आपको बताया अमेजोन, अमेजोन के जो मालिक है वो जो मैंने आपको बताया वो भी ठीक है, उन्होंने भी कितना अच्छा प्रॉफिट जनरेट किया और वो भी इनके हिस्सेदारी खरीदा। तो ये एक पूरा चेन बना हुआ है, एक से एक लेकर, और ये फ्यूचर में कुछ ना कुछ बहुत बड़ा करने वाले हैं। और उसी तरीके से अगर आपने रिलायंस इंडस्ट्री को ख़रीदा है और रिलायंस इंडस्ट्री में अगर आपने ख़रीदा है 2200 या कुछ भी आपको नुकसान हो रहा है अगर रिलायंस इंडस्ट्री में, तो मैं आपको बोलूँगा होल्ड कीजिए, सही रहेगा, दिक्कत की कोई बात नहीं है। एक दिन में ये जो है 5% या मान लीजिए 8% का तेज़ी मारेगा तो आपको प्रॉफिट में ला देगा और नया जो इसका हाई बनने वाला है 2500 के लेवल में ये जाना स्टार्ट कर देगा, 2500 के लेवल में ये जो है जाना स्टार्ट कर देगा। तब तक मैं आपको इतना ही बोलूँगा होल्ड कीजिए। अभी देखिए ये जो गिरावट आई है मतलब इसी तरीके से टेम्प्रेरी गिरावट है, कई बार यहाँ पर कंपनी में आपको गिरावट देखने को मिल जाता है थोड़ा बहुत, तो उससे कोई बड़ी बात नहीं है। मैं आपको बोलूँगा रिलायंस इंडस्ट्री में और भी कोई अच्छी न्यूज़ आती है तो इस बार तो ये आपको और भी अच्छा खासा प्रॉफिट दे सकता है। तो जितने भी आपने फ्यूचर कंज्यूमर को खरीदा है होल्ड कीजिए। और ऊपर से अगर आपने RCOM के बारे में जो मैंने आपको बताया जो है नाइनटीन अगस्त को, उसके बारे में जो है पूरा क्लियर न्यूज़ आने वाला है, उस दिन मैं आपको बता दूंगा। अब देखिए कुछ लोग ऐसे भी हैं जो थोड़ी बहुत अगर गिरावट होती है ना तो वो बेच देते हैं। देखिए यहाँ से यहाँ तक आपको जो गिरावट देखने को मिली है ना, लोग थोड़ा डर जाते हैं, पैनिक हो जाते हैं। तो मैं आपको बोलूँगा आपने अच्छे कंपनी में इन्वेस्ट किया तो डर क्यों रहे हो? आपसे मार्केट केवल दो ही चीज़ मांगता है, आपका टाइम और आपका पेशेंस। पैसा तो आपको ये बना के देगा ना, मार्केट से आपको क्या चाहिए, मार्केट को आपको कुछ देना है क्या नहीं, यहाँ से मार्केट लेना है, क्या लेना है, पैसा लेना है, मनी लेना है आपसे, ठीक है। तो आपको मार्केट पैसा देगा, उसके लिए आपको पेशेंस देना पड़ेगा, ठीक है, और आपको टाइम तो ज़रूरी देना पड़ेगा। उसी तरीके से ये देखिए, ये देखिए छोटा छोटा अगर गिरावट आता है, यहाँ पर भी देख लीजिए छोटा छोटा अगर गिरावट आता है तो आप डरिए मत, मैं आपको बोलूँगा आप थोड़ा वेट कीजिएगा ना, आपको अच्छा खासा रिटर्न मिलेगा। और अगर आप लंबे समय को खरीदना चाहते हो रिलायंस इंडस्ट्री को तो आपको और भी खास, अच्छा खासा रिटर्न दे सकता है। और जैसे कि देख सकते हो टेलीकॉम और टेलीकॉम के बाद रिटेल, ये दोनों पर राज करने वाला है केवल रिलायंस इंडस्ट्री, और पूरी दुनिया की ताकत जो है इसमें लग रही है। नंबर वन कंपनी भी बन चुकी है, मार्केट कैपिटलाइजेशन तो देख सकते हो करोड़ों में भाग रहा है धीरे धीरे, तो चारों तरफ से कंपनी अच्छी है।
और जैसे कि मैंने आपको रिटेल के बारे में समझाया, हम देख सकते हैं रिटेल, ठीक है, अमेज़न पूरे इंडिया का नहीं पूरे वर्ल्ड का भी अगर देखें तो नंबर वन बिजनेस है। और अमेज़न के जो ऑनर है चाहे जो भी है वो सबसे अमीर व्यक्ति है, धनी व्यक्तियों में से एक है। तो सोच सकते हैं इतना बड़ा बिजनेस करने वाले, उन्होंने रिलायंस इंडस्ट्री में अपनी जो है हिस्सेदारी खरीदी है फ्यूचर ग्रुप को। और फ्यूचर ग्रुप को क्यों खरीदा जा रहा है आप समझ सकते हो किस लिए खरीदा जा रहा है, सप्लाई चेन को करने के लिए। और यहाँ पर जो मैंने आपको ये चीज़ मैं आपको दोबारा बताना चाहता हूँ, अगर ये आप समझ सकते हो इंडिया में कितना ज़्यादा बिजनेस चलता है, ठीक है, रिटेल बिजनेस का, तो आप ये समझने के बाद आप प्रॉफिट का भी अंदाज़ा लगा सकते हो कि कितना अच्छा प्रॉफिट होने वाला है आपको आने वाले दिनों में। जस्ट आपको वेट करना है और होल्ड करना है, ज़्यादा आपको अभी कुछ नहीं करना, ठीक है। अगर आप शेयर मार्केट में बिल्कुल नए हो और आप अपना डीमैट अकाउंट ओपन करना चाहते हो तो आप अपना डीमैट अकाउंट एंजल ब्रोकिंग में खोल सकते हो, वो भी बिल्कुल फ्री में। देखिए अगर आपको डीमैट अकाउंट फ्री में दिया जा रहा है तो बहुत अच्छी बात है, डीमैट अकाउंट आपको फ्री में दे दिया जाएगा और ऊपर से आपको नॉलेज भी देना स्टार्ट हो जाएगा। मतलब डीमैट अकाउंट के साथ नॉलेज, लर्निंग के साथ आपको अर्निंग भी होना स्टार्ट हो जाएगा। और वैसे भी एंजल जीरोधा जैसे जो प्लेटफॉर्म है ये अच्छे वाले प्लेटफॉर्म है जहाँ पर आप और आपका पैसा दोनों सेफ रहता है। या तो आप जीरोधा में जाओ या तो एंजल में, दोनों ही अच्छे प्लेटफॉर्म है। यहाँ पर एक ग्रुप है जहाँ पर आपको बताया जाता है क्या खरीदना है क्या नहीं खरीदना है, कब खरीदना है कब नहीं खरीदना है, किस प्राइस पर सेल करना चाहिए किस प्राइस पर सेल नहीं करना चाहिए, स्टॉप लॉस क्या रखना चाहिए, टारगेट क्या रखना चाहिए। स्टॉप लॉस से आपको ज़्यादा नुकसान नहीं होगा गिरते हुए मार्केट में, टारगेट से आपको अच्छा खासा प्रॉफिट भी हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको डीमैट अकाउंट बिल्कुल फ्री में, डिलीवरी चार्जेस बिल्कुल फ्री में, ग्रुप में आपको ऐड कर दिया जाता है और केवल ट्वेंटी रुपीज़ आपसे लिया जाता है, वो भी इंट्राडे ट्रेड में जो हर जगह लिया जाता है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाके आप अपना डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हो।